हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्थ अप्रैल से लेकर टेंथ अप्रैल तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और मैं अभी आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप पर्सनल सेशन बुक कराना चाहते हैं या फिर किसी भी चीज़ के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि कुछ लोगों का मुझे इंस्टा पे मैसेज आया, मैम हम आपको कॉल करना चाह रहे हैं, आपका नंबर नहीं मिल रहा है। और हो सकता है कि जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है। लेकिन अगर आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज करेंगे तो डेफिनेटली आपको जवाब मिलेगा और आप अपना पर्सनल सेशन भी बुक करा सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए वर्गोस, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of cups and positive movement forward. और देखिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड टैरो में कहीं इमोशंस की बात करता है, सेंटिमेंट्स की बात करता है, मूड स्विंग्स की बात करता है, कहीं इमेच्योर एनर्जीज़ की भी बात करता है। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। हालांकि देखिए डीपर लेवल के लिए पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड का कार्ड एक प्रोग्रेस, एक ग्रोथ की भी बात करता है। तो देखिए या तो अगेन एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं, और उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत स्पीड के साथ आप एक्शन इनिशिएटिव्स या तो लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। और पीछे अगर चीज़ें रुकी हुई थी, अटकी हुई थी, तो उनमें से भी या तो आप बाहर निकलना चाह रहे हैं या फिर निकल रहे हैं। एक मूवमेंट, एक शिफ्ट भी आता हुआ दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर आप ट्रैवल कर रहे हैं। लेकिन देखिए सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड फिर से मैं कहूँगी चीज़ों को लेकर ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल होने की बात करता है। और मैंने हमेशा कहा है वर्गोस कि हार्ट और माइंड का बैलेंस ही एक आइडियल सिचुएशन होती है, और जब भी भी ये बैलेंस बिगड़ता है तभी कहीं इश्यूज़, मसले भी हमारी लाइफ में आते हैं। और देखिए स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम एक प्रोफेशनल एटीट्यूड भी मेंटेन करें। और फिर से देखिए जब भी भी हम ओवर इमोशनल होते हैं तो ये प्रोफेशनल एटीट्यूड भी हम खोते हैं और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए अगर ऐसा आप भी पाएँ तो ज़रूर थोड़ी सी चेकिंग करके इन्हीं एनर्जीज़ को आप करेक्ट करें। आप अगेन मैं कहूँगी हार्ट और माइंड का बैलेंस ज़रूर रखें। और देखिए जैसे कि मैंने आपको अभी बताया कि पेज ऑफ कप्स का कार्ड इमेच्योर एनर्जीज़ की भी बात करता है, तो कोई भी बड़ा काम आप करें या फिर कोई भी बड़ा एक्शन इनिशिएटिव्स आप लें, अगर पूरी तरीके से नॉलेज आपको उस फील्ड की नहीं है, एक्सपीरियंस नहीं है, समझ नहीं है, तो ज़रूर किसी एक्सपीरियंशियल इंसान से बात कर लें या फिर देखिए जिस इंसान को आप ट्रस्ट करते हैं उनसे ज़रूर आप डिस्कस कर लें, उनसे ज़रूर आप एडवाइस ले लें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of wands and solitude. तो देखिए टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड है और ये कार्ड भी कहीं जो भी आप चाहते हैं स्पेसिफिकली अपने पर्सनल फ्रंट में उसी से ही रिलेटेड नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करने की बात करता है। बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस की बात करता है, किसी के साथ मिल के कुछ करने की बात करता है या फिर जो भी आप कर रहे हैं उसी के लिए आपके किसी लव्ड वन की तरफ से एक सपोर्टिव एनर्जीज़ की भी बात करता है। हालांकि हो सकता है कि आप लोगों के व्यूज़ नहीं मैच कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उनकी तरफ से एक सपोर्ट रहता हुआ दिख रहा है। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए सॉलिट्यूड का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल के लिए किसी की तरफ से अगेन एक सपोर्टिव एनर्जीज़ होने के बावजूद, बहुत एक कॉन्फिडेंस महसूस करने के बावजूद भी मन ही मन एक अकेलापन या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर एक अकेलापन आप चाह रहे हैं, या हो सकता है इंडिपेंडेंटली आप चीज़ों को करना चाह रहे हैं। और कभी-कभी ऐसा भी होता है वर्गोज़ कि कितने लोग हमारे साथ होते हैं लेकिन फिर भी हम एक अकेलापन महसूस करते हैं। तो देखिए कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। और किसी न्यूज़, फ़ोन कॉल, मैसेज का अगर आप वेट कर रहे हैं तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड्स कहते हैं कि आपको इस वीक मिल सकती है। प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं ये न्यूज़ एक हैप्पीनेस, एक जॉय दे सकती है, साथ ही साथ आपको इमोशनल, सेंटिमेंटल कर सकती है। और पर्सनल फ्रंट में ये न्यूज़ एक एंथुजियाज्म, एक एक्साइटमेंट आपकी लाइफ में लाती हुई दिख रही है। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आउट ऑफ कंट्री आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर उसी से ही रिलेटेड आप प्लानिंग भी कर रहे हैं।
एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है शेयर the love. और देखिए ये कार्ड कहीं सेलिब्रेशन की बात करता है, गेट टुगेदर की बात करता है। और देखिए इस कार्ड के हिसाब से देखें तो आप लोगों के लिए इस वीक के लिए यही गाइडेंस है कि आप ज़्यादा लोगों से इंटरैक्ट करें, ज़्यादा लोगों से बातचीत करें, अपने क्लोज वंस, अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड करें, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग वाली एनर्जीज़ में इस वीक रहें। एंड चक्रा से आप लोगों के लिए बेस चक्रा का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red, all shades of maroon आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।